Good morning students, today we will start exercise six. आज हम एक्सरसाइज सिक्स स्टार्ट करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक्सरसाइज फाइव समझाई थी, जिसमें मैंने आपको fractions में ऐड एंड सब्ट्रैक्शन बताया था। आज हम fractions में मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे देखिए फर्स्ट हेडिंग है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पे आपको कुछ फिलअप्स दिए हुए हैं, इन्हें आपको फिल करना है। Eleven upon fifteen multiply one, एक क्वेश्चन दिया हुआ है आपको eleven upon fifteen multiply one. तो देखिए इलेवन अपॉन फिफ्टीन को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर आएगा, तो इलेवन अपॉन फिफ्टीन ही आएगा। क्योंकि देखिए अगर हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि फोर, फोर को हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर वन जा फोर आता है। फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव वन जा फाइव तो फाइव आता है। तो ऐसे ही इलेवन अपॉन फिफ्टीन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन अपॉन फिफ्टीन आएगा। यहाँ पे देखिए B question seven upon nine multiply one upon two, फिर यहाँ पे इक्वल टू का साइन है, वन अपॉन टू है मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे सेवन अपॉन नाइन है और वन अपॉन टू है, दोनों में मल्टीप्लाई है, पर दूसरी साइड केवल वन अपॉन टू लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हम ऐसा कौन सा फ्रैक्शन लिखें जिससे कि ये दोनों साइड इक्वल हो जाए और जिनको सॉल्व करने पर सेवन अपॉन एटीन आए। तो देखिए सेवन वन जा सेवन, नाइन टू जा एटीन, इससे तो सेवन अपॉन एटीन आ रहा है, बट यहाँ पे तो केवल हमारे पास एक ही फ्रैक्शन है वन अपॉन टू। तो यहाँ पे हम कौन सा फ्रैक्शन लिखें, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे seven upon nine and one upon two में से वन अपॉन टू तो यहाँ पे है, कौन सा फ्रैक्शन है जो यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, तो सेवन अपॉन नाइन है, तो यहाँ पे हम सेवन अपॉन नाइन लिखेंगे और उसको भी मल्टीप्लाई करने पर सेवन अपॉन एटीन आएगा। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे seven upon nine. First heading में आपको एफ तक क्वेश्चन करने हैं Maths के रजिस्टर में, ये फर्स्ट हेडिंग आपको Maths के रजिस्टर में करनी है। सेकंड हेडिंग देखिए फाइंड द प्रोडक्ट, यहाँ पे आपको प्रोडक्ट निकालना है। देखिए प्रोडक्ट कब निकल कर आता है, जब हम किसी दो नंबर में मल्टीप्लाई करते हैं तो प्रोडक्ट निकलता है। यहाँ पे हम fractions दिए हुए हैं तो यहाँ पे हम उनमें मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रोडक्ट निकलेगा। And write the answer in lowest form, और हमें जो आंसर देना है वो लोएस्ट फॉर्म में देना है। तो इसका देखिए, इसका बी क्वेश्चन देखिए, बी क्वेश्चन है twenty four multiply three ratio one upon four. यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मैंने लिख लिया है, ट्वेंटी फोर को ट्वेंटी फोर ही लिखेंगे आप, नीचे मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे। अब ये जो आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन में है उसे आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करना है। फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में वन प्लस करेंगे तो आएगा थर्टीन अपॉन फोर।
अब देखिए यहाँ पे, अब हमें ये देखना है कि हमें एक ऐसा टेबल सोचना है जिसमें दो नंबर हमें एक साथ काटने हैं, जिसमें एक नंबर ऊपर का होना चाहिए और एक नंबर नीचे का। तो यहाँ पे देखिए जो ट्वेंटी फोर है वो बीच में लिखा हुआ है, बट लेकिन इसको हम ऊपर का ही नंबर मानते हैं। तो अब देखिए फोर और ट्वेंटी फोर, देखिए फोर के टेबल में फोर भी आता है और ट्वेंटी फोर भी आता है, तो हम इसे काट सकते हैं। फोर के टेबल में फोर आता है वन टाइम में और ट्वेंटी फोर आता है सिक्स टाइम्स में, तो हम ट्वेंटी फोर को काट के सिक्स लिख देंगे। अब देखिए नीचे यहाँ पे वन बचा हुआ है और ऊपर यहाँ पे सिक्स है, तो अब यहाँ पे नीचे वन है तो इसका मतलब अब हम काटेंगे नहीं क्योंकि नीचे वन बचा हुआ है, तो वन का कुछ भी मतलब नहीं है यहाँ पे। तो आपके पास जो नंबर बचे हुए हैं ऊपर वो है सिक्स मल्टीप्लाई थर्टीन। तो अब आप सिक्स को थर्टीन से मल्टीप्लाई कर देना या थर्टीन को सिक्स से कर देना, एक ही मतलब है। तो थर्टीन सिक्स जा होता है सेवेंटी एट, तो इसका आंसर आएगा आपका सेवेंटी एट। अगर यहाँ पे कोई और नंबर होता वन की जगह, जैसे कि फाइव होता, तो यहाँ पे आपका फाइव आ जाता और यहाँ पे आंसर में भी आपका फाइव आ जाता। लेकिन यहाँ पे फाइव तो है नहीं, यहाँ पे केवल ओनली वन बचा हुआ है। अगर हम वन को लेके भी करते हैं आगे तो देखिए यहाँ पे जैसे मैंने वन को ले लिया, सिक्स मल्टीप्लाई थर्टीन के नीचे मैंने वन को लिया, फिर मैंने सेवेंटी एट के नीचे वन को लिया, तो डिवाइड अगर हम करेंगे तो वही आंसर आएगा, इसलिए मैंने वन को आगे नहीं लिया था। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो आपको ऐसे ही करना है जिस तरीके से मैंने बताया है। सेकंड हेडिंग के आपको ई तक क्वेश्चन करने हैं Maths के रजिस्टर में, बाकी क्वेश्चन आप रिवीजन कॉपी में कर सकते हैं। थर्ड हेडिंग देखिए, multiply and write the answer in lowest form. यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना है और आंसर भी आपको लोएस्ट फॉर्म में देना है। सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, बट यहाँ पे जो आपको क्वेश्चन दिए हुए थे उसमें एक होल नंबर था और एक आपका फ्रैक्शन था, लेकिन यहाँ पे आपको दोनों ही फ्रैक्शन दिए हुए हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन देखिए इसका, यहाँ पे आपको ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया हुआ है और ये भी मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया हुआ है, तो इसको आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करना है। फिर उसके बाद हम इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देखिए हम मिक्स्ड फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। सेवन वन जा सेवन, सेवन में टू प्लस करेंगे तो आएगा यहाँ पे नाइन अपॉन सेवन, मल्टीप्लाई का सिंबल लगाएंगे। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में वन प्लस करेंगे तो आएगा सिक्सटीन अपॉन फाइव। अब सेम आपको वही चीज़ देखनी है कि एक टेबल से दो नंबर कट रहे हैं या नहीं। तो देखिए नाइन और फाइव किसी एक टेबल में नहीं आते, नहीं काट सकते हम इन्हें। नाइन एंड सेवन भी नहीं आते, सेवन एंड सिक्सटीन भी नहीं आते। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कट नहीं सकता तो हम सीधे सीधे मल्टीप्लाई कर देंगे। सिक्सटीन को नाइन से करेंगे तो सिक्सटीन नाइन जा होगा one hundred forty four and seven को फाइव से करेंगे तो यहाँ पे आएगा सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। अब देखिए जो आंसर आया है इसका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आया है और आप इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी चेंज कर सकते हैं, तो हम इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में आंसर देंगे। और मैंने आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करना पहले बताया हुआ है कि डिवाइड करते हैं तो आप रफ कॉपी में डिवाइड करके देखना तो आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन में आंसर आ जाएगा।
Four ratio four upon thirty five. Third heading में देखिए यहाँ पे थ्री fractions वाला क्वेश्चन देखिए, एक थ्री fractions वाला क्वेश्चन बता देती हूँ मैं आपको। One ratio one upon four multiply two upon four five multiply four upon five, इन तीनों को हमें मल्टीप्लाई करना है। तो जो आपका पहले से मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया हुआ है इसे आप इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करेंगे और फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। फोर वन जा फोर और वन को हम प्लस करेंगे तो फाइव अपॉन फोर आएगा, multiply two upon five multiply four upon five. अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी हमें ऐसे ही देखना है कि एक टेबल से कोई दो नंबर कट रहे हैं या नहीं। तो देखिए फोर से फोर कट जाएगा, काट देंगे हम, फाइव से फाइव कट जाएगा, काट देंगे। अब देखिए ऊपर केवल टू बचा है तो टू लिखेंगे और नीचे बचा है फाइव तो हम लिखेंगे फाइव, तो टू अपॉन फाइव इसका आंसर है। थर्ड हेडिंग के आपको ई तक क्वेश्चन करने हैं Maths के रजिस्टर में। फोर्थ हेडिंग देखिए वर्ड प्रॉब्लम, यहाँ पे वर्ड प्रॉब्लम के क्वेश्चंस दिए हुए हैं आपको। Maya read three upon five of the book in a day. जो माया है वो किसी बुक का थ्री अपॉन फाइव पार्ट एक दिन में रीड करती है, पढ़ती है। If the total number of pages is one hundred twenty five, अगर उस बच, उस बुक में pages, total pages one hundred twenty five है तो how many pages did she read, तो उसने कितने पेजेस रीड किए हैं ये बताना है। अब देखिए यहाँ पे उसने रीड किया लेकिन इन्होंने हमें पेजेस में नहीं बता रखा है, इन्होंने फ्रैक्शन में बता रखा है कि उस बुक का इतना पार्ट इसने रीड किया, लेकिन उस बुक में 125 पेजेस हैं। तो आपको ये बताना है कि अगर उस बुक में 125 पेजेस हैं तो उसने थ्री अपॉन फिफ्थ जो पार्ट रीड किया है वो पेजेस में कितना है, तो उसने कितने पेजेस रीड किए हैं। तो जब इस टाइप का क्वेश्चन आए वर्ड प्रॉब्लम में तो वहाँ पे आप मल्टीप्लाई करेंगे और इस क्वेश्चन को हम स्टेटमेंट के साथ सॉल्व करेंगे। देखिए सबसे पहले स्टेटमेंट लिखेंगे टोटल नंबर ऑफ पेजेस, यानी कि जो पेज हैं उनकी कुल संख्या कितनी है, 125 है। Maya read number of pages, Maya ने जो पेज पढ़े उनकी संख्या कितनी है। ऐसा करिए आप इस स्टेटमेंट में नंबर ऑफ नहीं लिखेंगे, आप लिखना माया रीड पेजेस कि माया ने कितने पेजेस पढ़े। तो देखिए 125 का हम थ्री अपॉन फिफ्थ पार्ट निकालेंगे तो हम इस तरीके से लिखेंगे इसे। तो यहाँ पे देखिए fractions में मल्टीप्लाई हो गया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे।
One twenty five multiply three upon five. अब देखिए जो ये फाइव है, फाइव से फाइव भी कट जाएगा और वन ट्वेंटी फाइव भी कट जाएगा। तो फाइव से फाइव कटेगा वन टाइम में और वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव कटेगा ट्वेंटी फाइव टाइम्स में। ये कैसे पता चला कि ट्वेंटी फाइव टाइम्स में कटेगा? तो आप डिवाइड करके देख सकते हैं। जब आप डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को फाइव से तो आपका आएगा ट्वेंटी फाइव। अब देखिए ऊपर के जो नंबर है वो ट्वेंटी फाइव है और थ्री है। यहाँ पे स्पेस नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पे नीचे लिख दिया है, लेकिन आप ऊपर ही लिखना है इसको काट कर। ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई थ्री है तो हम यहाँ पे लिखेंगे twenty five multiply three. Twenty five three जा सेवेंटी फाइव होता है। तो माया ने जो रीड किए हैं पेजेस उनके, उनकी जो संख्या है वो सेवेंटी फाइव है। तो आपको क्वेश्चन नंबर फोर्थ का एक क्वेश्चन इस तरीके से करना है। यहाँ पे आप नंबर ऑफ को ये काट लेना है, यहाँ पे नंबर ऑफ नहीं लिखना है। फोर्थ का बी क्वेश्चन देखिए, बी क्वेश्चन जो है वो आपको करना है, स्टेटमेंट के साथ आप सॉल्व करेंगे इसे। फोर्थ का सी क्वेश्चन आपको नहीं करना है Maths के रजिस्टर में। फोर्थ का ए और बी आपको Maths के रजिस्टर में करना है और ये एक्सरसाइज आपको Maths के रजिस्टर में करनी है। Thank you.